राम राम एवरीबॉडी, स्वागत है सभी का Vedanta academy Indore और अंकुरण इंस्टीट्यूट के डिजिटल प्लेटफॉर्म पर। हम लोग बात करने वाले हैं, आज थोड़ी देर पहले पेपर पूरा हुआ, उसमें पूछे गए क्वेश्चंस को लेकर, तो उसका एग्जाम का रिव्यू और एनालिसिस हम दोनों डिस्कस करेंगे। आपको आगे किन किन चीज़ों का ध्यान रखना है रिव्यू में, आपको एनालिसिस करके ये भी थोड़ा बहुत समझाया जाएगा। तो चलते हम देखते हैं जीएस में क्या-क्या क्वेश्चंस पूछे गए। जीएस में कुछ क्वेश्चंस हैं। सबसे पहले जीएस का सेक्शन हम देखते हैं। जीएस का सेक्शन अब इजी पूछा जा रहा है, नॉर्मल सेक्शन जीएस का देखने को मिल रहा है। पहला क्वेश्चन जीएस में जो बताया गया वो सबसे बड़ा महाद्वीप, महाद्वीप को लेकर ज्योग्राफी से क्वेश्चन देखने को मिला, सबसे बड़ा महाद्वीप। देन उसके बाद मोटे मोटे क्वेश्चंस मिले हैं, एग्जैक्ट क्वेश्चंस बहुत कम मिल पाए हैं। फिर उसके बाद सेकंड क्वेश्चन फॉरेस्ट और संसद को लेकर, फॉरेस्ट को लेकर संसद के अधिकार संबंधित कुछ क्वेश्चन था और उसमें आर्टिकल पूछा गया था और वो भी आर्टिकल बहुत मोटा मोटा था, स्पेसिफिक आर्टिकल नहीं था कि जो चलित हैं, प्रचलित हैं, सत्रह है, उन्नीस है, इक्कीस है, चवालीस है, इक्यावन है और संशोधन बहत्तर तिहत्तर हैं, इस तरह से क्वेश्चन नहीं था। आर्टिकल 124 है, इस तरह से नहीं था। अजीब अजीब से ऑप्शंस थे जो एग्जैक्ट ऑप्शंस नहीं मिले हैं। देन उसके बाद कल भी आपको बोला था कि जो म्युनिसिपल कॉरपोरेशन है, नगर निगम है, उससे क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। म्युनिसिपल कॉरपोरेशन से, नगर निगम से क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, म्युनिसिपल कॉरपोरेशन से क्वेश्चन था। फिर उसके बाद वेस्ट मैनेजमेंट से क्वेश्चन था, सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट से क्वेश्चन था। चूंकि सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट की डिग्री भी यहां पर शामिल की है तो उसका क्वेश्चन भी दिखेगा, सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट। देन उसके बाद प्रदूषण, जो औद्योगिक प्रदूषण होता है, औद्योगिक प्रदूषण में जो कचरा बाहर निकलता है उसको क्या कहा जाता है, उद्योग में प्रदूषण। एक तो ये पूछा गया उद्योग और प्रदूषण, उद्योग प्लस प्रदूषण मिलाकर पूछा था ये क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन जो बताया गया वो बताया गया अपशिष्ट को लेकर, जो अपशिष्ट है, वेस्टेज है, उसको लेकर कि उस वेस्टेज को जो उद्योग से, शहर से जो अपशिष्ट बाहर निकलता है उनको क्या कहा जाता है। सिक्स्थ क्वेश्चन में ये अपशिष्ट को क्या कहा जाता है, अपशिष्ट को लेकर, चूंकि सफाई पर बहुत ध्यान दिया जा रहा है, नगर निगम की वैकेंसीज है तो इस तरह के क्वेश्चंस पूछा जाना स्वाभाविक है। जो शहरी अपशिष्ट है उसे क्या कहा जाता है, ऐसा ही कुछ क्वेश्चन था, प्रदूषक को लेकर कुछ क्वेश्चन था बस। फिर मध्य प्रदेश से तानसेन समारोह। तो बहुत नॉर्मल क्वेश्चन है तानसेन समारोह, कोई भी तैयारी स्टार्ट करेगा तो ये क्वेश्चंस पहले ही कवर हो जाते हैं। तानसेन समारोह ग्वालियर का। अपर लेक को लेकर क्वेश्चन था, जो भोपाल में लेक है, अपर लेक को लेकर क्वेश्चन था एक, जहाँ तक है कहाँ पर है, तो भोपाल की अपर लेक था। फिर और जाना माना क्वेश्चन, बुरहानपुर किस नदी के तट पर स्थित है? बुरहानपुर किस नदी के तट पर स्थित है? बुरहानपुर किस नदी के तट पर स्थित है? ताप्ती नदी। बहुत फेमस बड़े बड़े क्वेश्चंस हैं ये। Then उसके बाद फिर हम चलें मैनेजमेंट। मैनेजमेंट में किन टॉपिक्स पर, देखो मैनेजमेंट ऐसा पूछा जाता है जिसके क्वेश्चंस बाहर आना बहुत पॉसिबल नहीं है, लेकिन आ, एक स्टूडेंट का पेपर था और वो समझदार और नंबर भी ठीक ठाक हैं, तो उनको टॉपिक्स समझ में आ गए, तो उनने टॉपिक का एडवाइस किया है कि सर अगर आप बता रहे हैं तो इन टॉपिक्स के बारे में थोड़ा सा और बताएं। आप जुड़े रहना, लास्ट में हम बताएंगे किन चीज़ों का ध्यान आपको पेपर में और रखना है जिससे आप अपने मार्क्स को बढ़ा सकते हो। जुड़े रहना। मैनेजमेंट में, मैनेजमेंट मैनेजमेंट में आपको ध्यान रखना है संगठन, ऑर्गेनाइजेशन से रिलेटेड क्वेश्चन थे, संगठन से क्वेश्चन थे। Then उसके बाद डायरेक्शन, डायरेक्शन से जो निर्देश रहते हैं डायरेक्शन से, फिर उसके बाद प्लानिंग से, प्लानिंग से क्वेश्चन थे, और फाइनेंशियल मार्केट, वित्तीय बाजार, फाइनेंशियल मार्केट या वित्तीय बाजार से क्वेश्चन पूछे गए थे। ये पांच जो टॉपिक्स हैं, चार टॉपिक्स आप लोग ध्यान रख सकते हैं मैनेजमेंट में, संगठन, डायरेक्शन, प्लानिंग और फाइनेंशियल मार्केट। ये खास टॉपिक्स आपको तैयार रखना है मैनेजमेंट के लिए। अब चलते हैं साइंस। साइंस में आज थोड़ा सा सरप्राइज किया। साइंस, साइंस में थोड़ा सा क्या सरप्राइज किया, जैसे सबसे पहला क्वेश्चन जो रिव्यू में मिला वो मिला लिफ्ट पर बेस्ड न्यूमेरिकल, लिफ्ट पर बेस्ड न्यूमेरिकल। उसमें प्रेशर वगैरह समथिंग पूछा था, उसमें त्वरण दे रहा था लिफ्ट का और जो सामान्य गुरुत्वीय त्वरण है वो उसकी जानकारी थी। जहाँ तक है प्रेशर वगैरह, बल या प्रेशर को रिलेटेड वो क्वेश्चन पूछा गया था। तो अच्छा न्यूमेरिकल इस पर लिफ्ट पर देखने को मिला, सिंगल न्यूमेरिकल था। और दूसरी बात यहाँ पर साइंस में ये देखने को मिली, नंबर ऑफ क्वेश्चंस फिजिक्स से सबसे ज़्यादा थे, फिजिक्स सबसे ज़्यादा पूछी गई थी। और क्या पूछा गया, ध्वनि पर क्वेश्चन पूछा गया, दूसरा ध्वनि पर क्वेश्चन पूछा गया, साउंड पर क्वेश्चन, साउंड के बाद फिर इलेक्ट्रिसिटी पर क्वेश्चन, विद्युत पर क्वेश्चन देखने को मिला। विद्युत के बाद, विद्युत के बाद बल, जो संरक्षी बल है, संरक्षी बल कौन सा बल है, इसके ऑप्शंस दिए गए। संरक्षी बल को लेकर क्वेश्चन आया। मैकेनिक्स से अच्छे खासे क्वेश्चंस देखने को मिले। फिर उसके बाद दाब के रिलेशन, दाब का रिलेशन, दाब का फॉर्मूला, दाब का फॉर्मूला, उसको रिलेटेड क्वेश्चन आया। फिर उसके बाद सबसे खास देखने की बात ये रही, अब पता नहीं जो भी रहा हो, पेज खुल गया हो या बुक खुल गई हो, उनके पास आदर्श गैस, आदर्श गैस का जो रिलेशन होता है PV is equal to NRT, PV is equal to NRT, इस रिलेशन पर ही क्वेश्चंस पूछे गए। इस रिलेशन पर आदर्श गैस में दो से तीन क्वेश्चन बताया जा रहा है सर, इससे पूछे गए। ये एनालिटिकल बहुत अच्छे क्वेश्चंस में शामिल हो जाते हैं, एविंग क्वेश्चंस वो नहीं पूछे गए थे, अच्छे क्वेश्चंस यहाँ से पूछे गए थे। तो जो आप तैयार करें साइंस में, थोड़ा ठीक से तैयार करें, क्योंकि क्वेश्चंस पूछे गए थे, इसमें कंडीशन पर बेस्ड क्वेश्चन पूछे गए थे, कंडीशन पर बेस्ड। और हम चलें साइंस में, जैसे केमिस्ट्री वाला पार्ट था, केमिस्ट्री से क्या देखने को मिला, केमिस्ट्री से जो पहले से भी पूछ रहा है वो क्वेश्चन, जैसे लुईस अम्ल, कौन सा लुईस अम्ल है अधिक, कौन सा लुईस अम्ल है। अब अधिक में पूछ लिया उसने, और ऑप्शन वो कैसे दे रहा था, A L three plus M G two plus, और वो ऑप्शंस दे रहा था। इस तरह के क्वेश्चंस वो कवर इसमें कर रहा है। फिर उसके बाद लास्ट क्वेश्चन साइंस में जो हमें मिला वो मिला बायो से डिसीज को, डिसीज को लेकर क्वेश्चन पूछा था। डिसीज में भी दाद, जो दाद होती है उसके फंगी से रिलेटेड कुछ क्वेश्चन, क्वेश्चन पूछा था। दाद किस फंगी से होती है, शायद ऐसे ही कुछ दाद के फंगी से रिलेटेड क्वेश्चन वो पूछा गया था डिजीज में, इचिंग से रिलेटेड क्वेश्चन। नेक्स्ट अब हम चलें, अगला टॉपिक हम लेते हैं कंप्यूटर। कंप्यूटर में क्या पूछा गया, कंप्यूटर का जो ओवरऑल रिव्यू है, जो बहुत कंप्यूटर जिन लोगों ने पढ़ा है, जो खास तौर से सीपीसीटी क्वालिफाइड हैं, उन लोगों की भी शिकायत है सर कंप्यूटर टफ आ रहा है और कंप्यूटर बहुत कुछ वैसा नहीं आ रहा है जैसा सीपीसीटी में, इसलिए मान भी, मानकर भी चल सकते हैं सीपीसीटी से पेपर काफ़ी टफ आ रहा है, क्योंकि सीपीसीटी में वर्ड और ये एक्सेल वगैरह ये सारे बहुत अच्छे से तैयार किए जाते हैं। वर्ड के जो अपडेटेड वर्जन्स हैं वो तैयार किए जाते हैं। इवन patwari में पिछली बार वर्ड के क्वेश्चंस पूछे गए थे, ऑफिस से, एमएस ऑफिस से क्वेश्चंस पूछे थे, लेकिन वैसा इस बार नहीं दिख रहा है। जो बिल्कुल प्रैक्टिकल क्वेश्चंस हैं, जो कंप्यूटर की बेसिक नॉलेज के जो क्वेश्चंस हैं वो यहाँ पर देखने को मिले थे। जैसे नेटवर्क पर क्वेश्चन आज भी देखने को मिला, नेटवर्क पर।
टोपोलॉजी का क्वेश्चन आज देखने को नहीं मिला, लेकिन नेटवर्क पर देखने को मिला। इंडिविजुअल नेटवर्क को जोड़ने वगैरह समथिंग ऐसा कुछ क्वेश्चन था। इनपुट डिवाइस को लेकर क्वेश्चन था एक, शायद कीबोर्ड का क्वेश्चन था इनपुट डिवाइस को लेकर, जहां तक है कीबोर्ड का क्वेश्चन था ये, इनपुट डिवाइस से क्वेश्चन आ रहा है। फिर जनरेशन से क्वेश्चन पूछा गया, जनरेशन से कंप्यूटर की जो जनरेशन चल रही है उसमें शायद फर्स्ट जनरेशन से रिलेटेड कुछ कुछ क्वेश्चन पूछा गया था। सेकंड आगे बढ़े, इसमें ऑपरेटिंग सिस्टम से एक क्वेश्चन पूछा गया। और आगे चलें, पीपीटी से एक क्वेश्चन पूछा गया, पीपीटी से एक क्वेश्चन पूछा गया, एसक्यूएल से एक क्वेश्चन पूछा गया। ये क्वेश्चंस मोटे-मोटे टॉपिक्स जो कंप्यूटर में पूछे गए वो हमें मिले। आगे हम चलें, अगले टॉपिक पर हम चलते हैं। अगला टॉपिक है हमारा इंग्लिश। मैथ्स पर भी चल रहे हैं, आगे बढ़ते जाते हैं। इंग्लिश, इंग्लिश में जो सबसे ज़्यादा क्वेश्चंस पूछे गए जिसमें डायरेक्शन भी नहीं दी गई कि आपको क्या करना है, वो है वॉइस और नरेशन। सबसे ज़्यादा क्वेश्चंस, तो इजी टॉपिक है दोनों, वॉइस और नरेशन आप लोग लगा सकते हो उनको। तो पहले और दूसरे पर हम रखेंगे, पहले नरेशन, नरेशन और दूसरे पर रखेंगे हम वॉइस को। इन दोनों को मिलाकर मैक्सिमम क्वेश्चंस देखने को मिल रहे हैं। इंग्लिश में सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक है। फिर उसके बाद इंपॉर्टेंट टॉपिक देखने को मिला मिसस्पेल्ड वर्ड, मिसस्पेल्ड वर्ड्स, जो स्पेलिंग की एरर है वो देखना था कौन सा स्पेलिंग गलत लिखा है। फिर वोकैब में देखें, वोकैब तो पूछी जा रही है, एंटोनिम्स पूछा जा रहा है, सिनोनिम्स पूछे जा रहे हैं। अब ये तो ठीक है ट्रेडिशनल पूछे जा रहे हैं, लेकिन सबसे खास इडियम्स और फ्रेजेस, इडियम्स और फ्रेजेस से दो से तीन क्वेश्चन देखने को मिले। और मजे की बात, यहां पर वोकैब में एरर फाइंडिंग, वोकैब में वन वर्ड, वन वर्ड, दो वन वर्ड देखने को मिले, वन वर्ड दो देखने को मिले। तो आप वन वर्ड तैयार कर सकते हैं, वोकैब तैयार कर सकते हैं यदि आपके पास टाइम है तो। एरर बहुत ज़्यादा क्वेश्चंस नहीं मिले जैसे एसएससी में मिलते हैं कम से कम पाँच क्वेश्चन, तो अपने यहाँ पर एरर के क्वेश्चंस देखने को मिले दो क्वेश्चन। और एक पैराजम्बल जो आप बार-बार सुनते आ रहे हो, पैराजम्बल क्या होता है? सेंटेंस को उनके घटना के हिसाब से व्यवस्थित करना, उसे कहा जाता है पैराजम्बलिंग। तो पैराजम्बल से एक क्वेश्चन देखने को मिला। और इस तरह से ये क्वेश्चंस रिव्यू में मिले, मोटे-मोटे टॉपिक आपको यहाँ पर उम्मीद है मिल गए होंगे, जिससे आपको थोड़ी बहुत हेल्प मिल जाएगी। अब हम चलें second last reasoning, second last reasoning.
रीजनिंग, रीजनिंग में क्या पूछा गया हमसे? रीजनिंग में जो सबसे ज़्यादा क्वेश्चंस पूछे गए वो पूछे गए कोडिंग और डिकोडिंग से। कोडिंग और डिकोडिंग, कोडिंग और डिकोडिंग सबसे ज़्यादा पूछा गया। चार से पाँच क्वेश्चन बताया गया, इससे पूछे गए। फिर उसके बाद क्वेश्चंस देखने को मिले डायरेक्शन से, कोई बहुत बड़ी बात नहीं है, डायरेक्शन से दो से तीन क्वेश्चन देखने को मिले। तीसरा हमें क्वेश्चन देखने को मिला डिक्शनरी से, इसको ठीक से एक्सप्लेन किया गया। डिक्शनरी से दो क्वेश्चन देखने को मिले और डिक्शनरी के क्वेश्चंस कैसे क्वेश्चंस आए और दोनों टाइप का क्वेश्चंस हम आपको बहुत जल्दी इस पर वीडियो बना के दे देंगे, जिससे परेशानी ना हो आप लोगों को। अब देखते हैं डिक्शनरी पर क्या क्वेश्चन पूछा गया वो देखते हैं। डिक्शनरी पर एक तो सिंपल डिक्शनरी के अकॉर्डिंग जमा देने वाला क्वेश्चन पूछा गया, दूसरा क्वेश्चन डिक्शनरी पर पूछा गया जो वर्ड्स दिए गए थे उन वर्ड्स के अंदर ही अल्फाबेटिकली जमाना था। जैसे क्या लिखा, जैसे लिखा answer A N S W E R, तो इसको पहले क्या करना है, ए, ए के बाद ई जमाना है, ई के बाद एन जमाना है, एन के बाद आर, फिर एस, फिर डब्ल्यू। इस तरह से पहले जमाना है और फिर उसके बाद डिक्शनरी के हिसाब से जमाना था। ये आंसर लिखा था, इसे हमने क्या पहले जमाया अल्फाबेटिकली और फिर इसे जमाना है डिक्शनरी के हिसाब से। तो एक क्वेश्चन वैसा पूछा गया था, तो डिक्शनरी पर बेस्ड दो क्वेश्चन पूछे गए थे। देन उसके बाद मैजिकल क्यूब से क्वेश्चन था, मैजिकल क्यूब लगातार आ रहा है, मैजिकल क्यूब से क्वेश्चन था। फिर उसके बाद सीरीज, बहुत इंपॉर्टेंट, सीरीज से चार से पांच क्वेश्चंस देखने को मिले और सीरीज तो वैसे भी इंपॉर्टेंट टॉपिक है, हमें ध्यान रखना ही होता है। और सीरीज के बाद हम देखें अगला जो सुनने को मिला मिरर इमेज, मिरर इमेज का एक क्वेश्चन, मिरर इमेज से एक क्वेश्चन और मिरर इमेज के बाद एक और क्वेश्चन देखने को मिला पेपर कटिंग। ये दोनों टॉपिक ऐसे हैं जो आप लोगों को कोई सिखा नहीं सकता, आपको प्रैक्टिस करना होंगे। यदि आपके पास प्रैक्टिस के लिए क्वेश्चंस नहीं है, आप कमेंट बॉक्स में डाल सकते हैं, आपको मिरर इमेज के क्वेश्चन हम प्रोवाइड करवा देंगे और पेपर कटिंग के क्वेश्चन हम आपको प्रोवाइड करवा देंगे। और बहुत सिंपल है, दस पंद्रह मिनट में आपका टॉपिक कंप्लीट हो जाएगा। एक दो क्वेश्चन आज, एक दो क्वेश्चन कल। वैसे अगर कल भी पेपर है आपका तो दो तीन बार अलग अलग टाइम पर क्वेश्चंस लगा लेना मिरर इमेज और पेपर कटिंग के, आपका काम हो जाएगा। मिरर इमेज तो काफ़ी ईजी है, पेपर इमेज में थोड़ा सा एनालिटिकल दिमाग लगाना पड़ेगा, लेकिन वो हो जाएगा, प्रोवाइड करवा देंगे हम, कमेंट बॉक्स में डाल देना। अब चलते हैं जिसका आप लोग इंतजार कर रहे थे, मैथ्स।
मैथ्स में हम चलें, मैथ्स में सबसे इंपॉर्टेंट, सबसे इंपॉर्टेंट है नंबर सिस्टम। नंबर सिस्टम में चार से पाँच क्वेश्चंस देखने को मिले, पाँच क्वेश्चन के आसपास देखने को मिले। और नंबर सिस्टम में बहुत खास क्या रहा, बहुत खास रहा रिमाइंडर, रिमाइंडर या डिवीजन, भाग के जो प्रश्न आते हैं वो, विभाजन के जो प्रश्न आते हैं, विभाजन जो प्रमेय है, डिवीजन थ्योरम जो है उस पर बेस्ड क्वेश्चन, भाज्य, भाजिका और, भाज्य, भाजक और शेषफल, इन पर जो क्वेश्चन है वो यहाँ पर देखने को मिले थे नंबर सिस्टम में। और क्या देखने को मिला, सिंप्लीफिकेशन। दूसरा सिंप्लीफिकेशन से भी चार से पांच क्वेश्चंस देखने को मिले। सिंप्लीफिकेशन, सिंप्लीफिकेशन से चार से पांच क्वेश्चन देखने को मिले। फिर उसके बाद इंपॉर्टेंट टॉपिक स्पीड, स्पीड से तीन क्वेश्चंस देखने को मिले, तीन क्वेश्चंस देखने को मिले। फिर उसके बाद time and work, time and work से दो क्वेश्चन देखने को मिले, टाइम एंड वर्क से दो क्वेश्चन देखने को मिले। मेंसुरेशन तीन चार, मेंसुरेशन, मेंसुरेशन से अब दो क्वेश्चन ये मानकर चलें लगभग फिक्स से हो गए हैं। मेंसुरेशन से दो क्वेश्चंस पूछे गए, दो क्वेश्चन में हमें मिला, एक पूछा गया वर्ग में बाड़ लगाने का, एक वर्गाकार खेत है उसके चारों ओर बाड़ लगाने का, समथिंग समथिंग वो क्वेश्चन था। और एक क्वेश्चन था सिलेंडर का, सिलेंडर को कन्वर्ट करना था एक तार में, volume is equal to volume करना था। इसमें वर्ग में बाड़ लगाना है, मतलब उसकी पेरीमीटर या परिमाप पर बेस्ड वो क्वेश्चन था। फिर चलें आगे, हाँ ट्रिग्नोमेट्री में जो क्वेश्चन पूछा गया वो हाइट एंड डिस्टेंस से क्वेश्चन पूछा गया, सीधा क्वेश्चन नहीं पूछा गया। सिक्स पर देखें हम, सिक्स पर क्वेश्चन पूछा गया हाइट एंड डिस्टेंस से, हाइट एंड डिस्टेंस से एक क्वेश्चन पूछा गया। बहुत सिंपल टॉपिक है, बहुत जल्दी हो जाता है, तैयार हो जाता है। यदि नहीं है आपका तैयार तो आप तैयार कर सकते हैं। फिर प्रायिकता से क्वेश्चन, प्रायिकता से ताश पर क्वेश्चन पूछा गया था, कार्ड पर। आपको बहुत अच्छे से पढ़ा है, सारे ताश खेलना भी सिखाया है, बताया भी है किस किस तरह से ताश बनता है। तो कार्ड बेस्ड एक क्वेश्चन उस पर दिखा था ताश पर प्रोबेबिलिटी में, और ना होने को लेकर था शायद, ना होने की प्रायिकता, तो वो थोड़ा ठीक ठाक क्वेश्चन था।
फिर P and C, permutation and combination, क्रमचय और संचय, क्रमचय और संचय, इससे क्वेश्चन देखने को मिला। एक क्वेश्चन देखने को मिला, ये लाल बॉल, पीली बॉल, सफ़ेद बॉल, इस तरह से जो क्वेश्चन पूछे जाते हैं उससे क्वेश्चन पूछा गया था कि इतनी इतनी बॉलें, इसमें से इतनी बॉल आ, किस कितने तरीके से निकाली जा सकती हैं, ली जा सकती हैं, तो वो एक क्वेश्चन देखने को मिला था। एवरेज से, एवरेज से एक क्वेश्चन देखने को मिला था और वो मिला था कुछ ए और बी का दे रहा है, बी और सी का दे रहा है और सी और ए का दे रहा है, तो ए बी सी के बारे में वो पूछ रहा था, तो तीनों को जोड़ देते हैं और दो से भाग लगा देते हैं तो ए बी सी का आ जाता है। आपको कई बार सिखाया है, नॉर्मल क्वेश्चन है ये, रिपीटेटिव टाइप का ये क्वेश्चन है। डीआई से, डीआई से वापस दो बार ग्राफ देखने को मिले थे। डीआई से दो बार ग्राफ या rectangle जो ग्राफ आते हैं वो देखने को मिले थे, इस तरह के जो ग्राफ बनकर आते हैं, इन पर बेस्ड क्वेश्चन दो क्वेश्चन बने थे इसमें बार ग्राफ पे। फिर उसके बाद बहुत ख़ास जो रिक्वेस्ट करके बोला गया कि सर आप बता दीजिएगा बच्चों को एपी और जीपी तैयार करके जाएं, इस तरह के दो क्वेश्चंस देखने को मिले थे, जिसमें एक क्वेश्चन सिंप्लीफिकेशन का था जो आपको यूट्यूब में सिंप्लीफिकेशन में पढ़ाया है, two into three into four, फिर minus plus one into three into four into five, इस तरह के क्वेश्चंस आपको ट्रिक के फॉर्म में पूरे पढ़ाए हुए हैं। चूंकि हम एग्जाम एनालिसिस कर रहे हैं तो एग्जाम की ही हम बात करेंगे। अब हम देखें ओवरऑल क्या करना है आपको, बहुत शॉर्ट में एक मिनट में सलाह, एक मिनट में यही सलाह है जो स्टूडेंट पेपर देकर आ रहे हैं उनका स्पष्ट कहना है, जिन लोगों को आता है उसके अकॉर्डिंग कि पेपर में टाइम थोड़ा सा कम पड़ रहा है, तो मैथ्स के क्वेश्चंस में उलझना नहीं है। यदि अच्छा भी है तो भी कोशिश करो उसको आप बाद में अटेम्प्ट करो। दूसरा बोला गया कि सर ये वहम कि बहुत सारे क्वेश्चंस मिक्स्ड फॉर्म में आ रहे हैं, तो मिक्स्ड फॉर्म में बहुत सारा नहीं आ रहा है, कुछ कुछ मिक्स्ड फॉर्म में आ रहा है। जैसे 175 से 200 तक के जो क्वेश्चंस थे सभी हिंदी के क्वेश्चंस थे, ऐसा बताया गया। मैथ्स और रीजनिंग के क्वेश्चन 50 क्वेश्चन मिक्स्ड आ रहे हैं, तो उससे ज़्यादा फर्क नहीं पड़ता है। और सबसे ख़ास बात, आप अपने टाइम को मैनेज करेंगे, पेपर में क्या कितना आ रहा है इससे बहुत ज़्यादा फर्क नहीं पड़ता। ओवरऑल रिव्यू में जिनसे रिव्यू लिया उनका यही कहना था सर इंग्लिश का जो वेटेज था वो थोड़ा सा वेटेज ज़्यादा था और जीएस का जो वेटेज था वो थोड़ा सा कम था, और एवरेज थोड़ा सा ओवरऑल अगर देखा जाए तो पेपर एवरेज या एवरेज तक ही वो मान सकते हैं उसको।
और जिन स्टूडेंट से रिव्यू लिया इनके 140 प्लस मार्क्स हैं, तो ठीक है मार्क्स। और जो रिव्यू एग्ज़ाम के बारे में बताया हमें लगता है आपके लिए यूज़फुल है। जिन चीज़ों को ध्यान रखने को बोला गया आप एक बार उनके बारे में सोच सकते हैं, आपके एग्ज़ाम के लिए वो सहायक हो। फिर इसमें जो भी आपको लगता है प्रॉब्लम है आप कमेंट बॉक्स में डालें, हम कोशिश करेंगे बहुत जल्दी त्वरित प्रभाव से आपको रेस्पॉन्ड किया जाएगा और वो चीज़ें प्रोवाइड की जाएंगी। तो जुड़े रहें अच्छे कंटेंट के लिए। बहुत बहुत धन्यवाद सभी को। राम राम।